प्रजातंत्र का मजाक जनता के चुने हुए प्रतिनिधि कैसे बनाते हैं और जनता के लिए बनाई गई योजना उन्हें अपनी बकौती लगने लगती है। इसका उदाहरण भिंड जिले की गोहद नगर पालिका में देखने को मिला, जहां अध्यक्ष ने 10 पार्षदों समेत सीएमओ को आवेदन देकर एक अजब फरमान जारी कर दिया, जिसमें उन्होंने सीएमओ को निर्देशित करते हुए लिखा है कि बिना पार्षदों की सहमति के किसी को भी योजना का लाभ ना दें। इसमें हैरानी की बात तो यह है कि सीएमओ ने भी इस पर अपनी टीप लगा दी कि सभी कर्मचारी इसे नोट कर लें, लेकिन जब सोशल मीडिया पर ट्रोल हुई तो मंगलवार को दूसरा आदेश जारी कर दिया कि पुराने आवेदन पर कार्रवाई नहीं करना है। आपको बता दें कि गोहद में परिषद का गठन हुए दो महीने से ज्यादा का समय हो गया है, लेकिन परिषद अभी तक यह तय नहीं कर पाई है कि उनके अधिकार क्या हैं और उन्हें करना क्या है। इसी के चलते 27 अक्टूबर को नगर पालिका के पार्षदों ने अध्यक्ष को साथ लेकर सीएमओ को एक आवेदन देते हुए पीड़ा व्यक्त की। उन्होंने आवेदन के माध्यम से आग्रह किया था कि निकाय में तैनात कर्मचारियों को आदेशित किया जाए कि बिना वार्ड पार्षद की अनुशंसा से कोई काम न किया जाए। इसमें 10 पार्षदों समेत नगर पालिका अध्यक्ष मंजू माहौर ने भी हस्ताक्षर किए थे। इसमें मजे की बात तो यह है कि इस आवेदन पर नगर पालिका सीएमओ सतीश दुबे ने भी अपनी टीप लगा दी कि सभी कर्मचारी इसे नोट कर लें, लेकिन जब सोशल मीडिया पर इस आवेदन का मजाक बना तो मंगलवार को दूसरा आदेश निकाला कि पहले दिए गए आवेदन पर कोई कार्रवाई नहीं करनी है। अब पार्षद सहित अध्यक्ष को कौन समझाए कि आम लोगों के लिए बनाई गई योजनाओं के सफल क्रियान्वयन की मॉनिटरिंग के लिए ही जनता ने आपको चुना है। अगर आप लोग ही इन पर पहरा लगाओगे तो जनता कहाँ जाएगी।